जय हिंद फ्रेंड्स। भारतीय Rajvyavastha की सीरीज हमारी आगे बढ़ रही थी और उसी सीरीज में कल हमने देखा कि केंद्र और राज्यों के जो वित्तीय संबंध थे कि कैसे जो है वित्तीय संबंध निर्धारित थे, और उसमें हम लोगों ने ये देखा कि संघ सूची में पंद्रह विषयों पर कानून बनाने का अधिकार केंद्र को है, बीस सब्जेक्ट पर कानून बनाने का टैक्स से संबंधित अधिकार राज्यों को है, और अवशिष्ट शक्तियां किसके पास हैं? संसद के पास। और अवशिष्ट शक्तियों का इस्तेमाल करके संसद ने क्या किया, तीन कर लगाए, गिफ्ट उपहार कर, और एक्सपेंडिचर व्यय कर, और तीसरा समृद्धि कर वेल्थ। ठीक, फिर हमने देख लिया था कि राज्य को व्यवसाय पर कर लगाने का अधिकार है, लेकिन वो क्या है, व्यवसाय वृत्ति पर, रोजगार पर, लेकिन वो मैक्सिमम पच्चीस सौ प्रतिवर्ष ही हो सकता है। दूसरा हमने ये देखा था कि राज्य को समाचार पत्रों के क्रय विक्रय को छोड़ करके राज्य के भीतर जो वस्तुएं उत्पादित हो रही हैं, बिक्री हो रही हैं, क्रय विक्रय, उन पर वो टैक्स लगा सकता है। अंतर्राज्यीय वस्तुओं पर नहीं लगा सकता, आयात निर्यात पर नहीं लगा सकता। ये चीज़ें हमने देख ली थी। फिर उसके बाद हमने करों का विभाजन देखा था कि केंद्र और राज्यों के बीच में कर कैसे विभाजित होते हैं। सबसे पहला था आर्टिकल 268, जिसके तहत कि ये जो शेयर, बैंकिंग, विनिमय पत्र, बीमा, इनके तहत जो इनका आदान प्रदान होता है, तो जो स्टैंप ड्यूटी होती है उसको कौन यूज करता है? राज्य। वसूलते भी राज्य हैं और यूज भी राज्य करते हैं, लेकिन लगाता कौन है? केंद्र। और दूसरा क्या था, 268 ए, जिसके तहत क्या था, सेवा कर केंद्र लगा रहा, केंद्र और राज्य दोनों वसूल रहे हैं और केंद्र और राज्य दोनों उनको यूज कर रहे हैं, तो उसका बंटवारा कौन करेगा? संसद। ठीक, फिर क्या देखा था, आर्टिकल 269। आर्टिकल 269 के तहत हमने क्या देखा था, अंतर्राज्यीय वस्तुओं का व्यापार और पारेषण से संबंधित जो कर लगेंगे उनको भी कौन लगाएगा? केंद्र। वसूल कौन करेगा? केंद्र। और बांटेगा और यूज कौन करेगा? राज्य। तो जो बंटवारा होगा उसको भी कौन वो देखेगा? संसद।
फिर हमने देखा था कि आर्टिकल 270, आर्टिकल 270 बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसमें साफ साफ ये लिखा है कि इसमें केंद्र सरकार के सारे कर आ जाएंगे और सेस भी आएगा और किसी पर्टिकुलर चीज़ के लिए सरचार्ज जो टैक्स पर लगाया जाएगा वो भी आएगा। और यहीं पर जो है हमने ये देखा था कि इन पर जो बंटवारा होगा टैक्स का, खास करके जो संघ सूची के कर हैं, कौन कौन से, इनकम टैक्स, कारपोरेट टैक्स और आयकर, और दूसरा क्या हो गया, आयकर हो गया और निगम कर हो गया, कारपोरेट टैक्स हो गया और स्टैंप ड्यूटी, ठीक, उत्पाद शुल्क, एक्साइज ड्यूटी, ठीक। अब इनका क्या है कि इसके बंटवारे के लिए राष्ट्रपति को कहा गया और राष्ट्रपति ने उसके लिए क्या किया, वित्त आयोग का गठन किया। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है क्या, वित्त आयोग। आर्टिकल 270 के तहत कहा गया कि जो संघ सूची के कर होंगे उनको क्या किया जाएगा, राज्य और केंद्र के बीच में बांटा जाएगा। और बांटने का कार्य किसको सौंपा गया, राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति ऐसी एक संस्था का निर्माण करेंगे जो क्या करेगी, उसको बंटवारे को बताएगी। तो राष्ट्रपति ने हर पाँच साल में इन इस संस्था की स्थापना करना है वित्त आयोग की, और यही बताएगा क्या कि कैसे टैक्स का बंटवारा हो। तो वित्त आयोग की स्थापना आर्टिकल 280 के तहत राष्ट्रपति को करनी होती है, ठीक, प्रत्येक पाँच वर्ष में। कौन कौन होता है इसमें, एक अध्यक्ष होते हैं और चार सदस्य होते हैं। अध्यक्ष जो होगा उनको सार्वजनिक कार्यों का अनुभव होना चाहिए। ये जो चार सदस्य होते हैं उनमें से एक हाई कोर्ट का जज या उसके समकक्ष जो उस तरह की योग्यता रखता हो वो होगा व्यक्ति।
दूसरा, एक ऐसा व्यक्ति होगा जिसको वित्त एवं लेखा का ज्ञान होगा, फाइनेंस एंड ऑडिटिंग। तीसरा, एक ऐसा व्यक्ति होगा जिसको वित्तीय एवं प्रशासनिक कार्यों का ज्ञान होगा। और एक ऐसा व्यक्ति होगा जो कि इकोनॉमिस्ट होगा, अर्थशास्त्री। इन सदस्यों की योग्यता का निर्धारण, योग्यता के निर्धारण से संबंधित नियम कौन बनाएगा? संसद। राष्ट्रपति नहीं बनाएंगे, ध्यान रखिएगा। और संसद ने अभी तक ऐसा कोई अधिनियम नहीं बनाया है, कोई नियम नहीं बनाया है। ठीक, तो अभी तक यही मामला चल रहा है। ये चीज़ें जरा ध्यान में रखिए। वित्त आयोग का काम क्या है? वित्त आयोग का काम यह है कि केंद्र और राज्यों के बीच राजस्व का बंटवारा किसके तहत? आर्टिकल 270 के तहत। ठीक, मैंने आपको बताया है कि सरचार्ज शेयर नहीं किया जाता, सेस एक पर्टिकुलर चीज के लिए ही व्यय होगा जिस चीज के लिए वो लगाया गया है। ठीक, सरचार्ज केवल और केवल केंद्र को मिलता है। ठीक है, दूसरी बात, दूसरा कार्य क्या है? दूसरा कार्य ये है कि राज्य वित्त आयोग की सहायता से राज्य के राजस्व को बढ़ाने के लिए अनुशंसा करना, रिकमेंडेशन करना। और तीसरा, राज्य वित्त आयोग की सहायता से जो तृतीय घटक हैं लोकतंत्र के, कौन? नगर पालिका और ग्राम पंचायत, उनके राजस्व को बढ़ाना और राज्य राजस्व में उनकी हिस्सेदारी या बंटवारे की अनुशंसा करना। लेकिन यह अनुशंसा राज्य वित्त आयोग की हेल्प से ही होगी, अपने आप वो कुछ नहीं कर सकते। ठीक। और चौथा काम जो बहुत ही इंपॉर्टेंट काम है वो ये कि भारत या ये कहिए केंद्र के राजस्व के स्रोत को सुदृढ़ करना, ये रिकमेंडेशन देना कि और कैसे रेवेन्यू बढ़ सकता है। ठीक। इसके जो रिपोर्ट आएगी, वित्त आयोग की रिपोर्ट, तो 280 के तहत तो वित्त आयोग की स्थापना हो गई। 281, आर्टिकल 281 के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग की रिपोर्ट कहाँ पुट करेंगे? संसद के समक्ष रखेंगे। ठीक। दूसरी बात, यहाँ पर एक चीज़ और नोट कर लीजिए कि वित्त आयोग एक अर्ध न्यायिक निकाय है। अर्ध न्यायिक निकाय वो होते हैं, एक तो इनमें एक जज हैं, दूसरा ये न्यायालय की तरह ही व्यवस्था पूरी करेंगे, लेकिन न्यायालय की तरह दंड नहीं दे सकते। अपने जो उन्होंने अनुशंसा की अगर उसको माना ना जाए, क्यों? क्योंकि इनकी अनुशंसा हमेशा सलाहकारी होती है और जिस सलाह पर गवर्नमेंट ने काम नहीं किया है उसका रीजन संसद में गवर्नमेंट बताती है, लेकिन ये दंड नहीं दे सकते, ये ध्यान में रखिएगा। ठीक। इसी वजह से ये क्या है? अर्धन्यायिक, क्वासी जुडिशियल। ठीक। अब हमें ये ध्यान में रखना है कि जो राज्य को केंद्र द्वारा वित्तीय सहायता दी जाती है, वो दो तरीके से दी जाती है। एक तो है विधिक, जिसका विधि में उल्लेख है, ठीक, और दूसरा है स्वेच्छा से, या ये कहिए विवेकाधीन। ये जो विधिक है ये आर्टिकल 275 के तहत है, और ये जो स्वेच्छा से है ये आर्टिकल 282 है के तहत। दो तरीके से अनुदान दिया जाता है केंद्र के द्वारा राज्यों को। ये यही वाली रिकमेंडेशन कौन करता है? वित्त आयोग। वित्त आयोग द्वारा अनुशंसा, पहली बात। यहां पर दूसरी बात यह भी ध्यान रखिएगा, हर राज्य को, प्रत्येक राज्य को समान सहायता नहीं दी जाती। प्रत्येक राज्य को समान सहायता नहीं दी जाती, ठीक। और ये वाला जो भार है वित्त का, वो संचित निधि पर पड़ता है, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। व्यय जो इसका होगा एक्सपेंडिचर, वो पैसा कहाँ से केंद्र देगी? संचित निधि से, कंसोलिडेटेड फंड से देगी, ठीक। स्वेच्छा या विवेकाधीन, जो कि उनके इच्छा के ऊपर डिपेंड है केंद्र सरकार के, इसका दो उद्देश्य होता है। किन दो उद्देश्यों से दी जाती है? तो पहला उद्देश्य होता है राज्य को योजनागत व्यय में सहायता। योजनागत व्यय वो होते हैं जो कि राज्य के लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर का काम करते हैं, जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए कोई यूनिवर्सिटी, सड़क, ये सब बनाना, वो योजनागत व्यय आते हैं, ठीक। और दूसरा दूसरा उद्देश्य क्या है इनका? हाँ, राज्य को किसी विशेष योजना के लिए प्रोत्साहन।
योजनागत व्यय में सहायता, ये कहिए योजनागत लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए, प्राप्ति के लिए। किसी विशेष योजना के लिए प्रोत्साहन देने के लिए, जैसे कहीं पर कुपोषण ज़्यादा है या कहीं पर स्थानिक कोई बीमारी है तो उसके उन्मूलन के लिए क्या करेंगे, उस विशेष राज्य को विशेष सहायता दी जाएगी। ठीक, तो इनका दो उद्देश्य होता है। अब जो हमें यहाँ पर देखना है वो ये देखना है कि वित्त आयोग के हमने तीन कार्य पढ़े कि कैसे सेंट्रल रेवेन्यू को बढ़ाया जाए, राज्य और सेंटर में कैसे बांटा जाए वित्त को, राजस्व को, और दूसरा कि राज्य अपने राजस्व को कैसे बढ़ा सकते हैं, साथ में राज्य और जो तृतीय स्तर है लोकतंत्र का उनमें कैसे बंटवारा हो। लेकिन ये जो बंटवारे वाली बात है तृतीय स्तर पर, ये राज्य वित्त आयोग की सलाह से होगा। ठीक, और ये केवल सलाहकारी है। मेन सलाह किसकी मानी जाएगी? राज्य वित्त आयोग की ही मानी जाएगी उस मामले में, जो थर्ड स्टेप है लोकतंत्र का। ठीक, एक यहाँ पर चीज आती है जिसको बोलते हैं reference of terms, terms of reference, reference of terms नहीं, राष्ट्रपति कुछ विशेष विषयों पर वित्त आयोग से सलाह माँगता है, उसी विशेष विषयों को ही बोलते हैं टर्म्स ऑफ रेफरेंस। तो टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या है? राष्ट्रपति जिन विशेष विषयों पर वित्त आयोग से, Finance Commission से सलाह माँगता है या कहता है कि हमें इस उसमें जो है आप रिकमेंडेशन दीजिए, उन्हीं विषयों को क्या बोलते हैं? Terms of reference. हर एक वित्त आयोग का टर्म्स ऑफ रेफरेंस बदल जाता है। ठीक, जो पंद्रहवां वित्त आयोग था उसका टर्म्स ऑफ रेफरेंस था कि कैसे ईज ऑफ डूइंग बिजनेस ये एक रिपोर्ट है वर्ल्ड बैंक की, उसमें हम भारत की रैंकिंग को कैसे इम्प्रूव करें, क्या क्या रिकमेंडेशन उन्होंने दिया कि अपनी कंपनी को इजी जो है खोलने का प्रोसेस कीजिए और इजी बंद होने का प्रोसेस कीजिए। ये सब किसने दिया? पंद्रहवें वित्त आयोग ने। ठीक, तो जरा देख लेते हैं। अच्छा, चौदहवां वित्त आयोग थे, इनके अध्यक्ष why we Reddy. पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? एन के सिंह, सांसद हैं ये। और जो सोलहवां वित्त आयोग अभी गठित हो चुका है, ये 2025 तक वैलिड है। 2025-26 के बाद जो वैलिड होगा वो सोलहवां होगा। और ये इनके अध्यक्ष हैं अरविंद पानगढ़िया, ये नीति आयोग के सीईओ रह चुके हैं। इनका नाम जरा ध्यान में रखिएगा आप लोग, ठीक। चौदहवां वित्त आयोग और पंद्रहवां वित्त आयोग दोनों में क्या है? कुछ बेसिक अंतर है। वो बेसिक अंतर क्या है कि चौदहवां वित्त आयोग ने क्या किया कि केंद्र के राजस्व में राज्यों की हिस्सेदारी बढ़ा करके जो पहले 32 परसेंट थी उसको कहाँ कर दिया? 42 परसेंट। ये इन्होंने काम किया चौदहवें वित्त आयोग ने। ठीक, पंद्रहवें वित्त आयोग ने क्या किया वो देख लेते हैं कि पंद्रहवें वित्त आयोग ने क्या किया। देखिए, राज्यों को जो केंद्र के उसमें राजस्व में हिस्सेदारी दी जाती है उसके कुछ क्राइटेरिया हैं। क्राइटेरिया क्या है वो देख लेते हैं। ये आपका UPSC 2023 सिविल सर्विसेज एग्जाम में ये पूछा गया है, तो चीज़ों को थोड़ा Economic, polity ये सब रिलेट करके पढ़िएगा। पहला क्राइटेरिया है जनसंख्या। सोलहवां तो भूल जाइए क्योंकि अभी ये गठन हुआ, अभी रिकमेंडेशन आगे आएंगी। इनका जो टर्म्स ऑफ रेफरेंस है ये भी लिख लीजिए। टर्म्स ऑफ रेफरेंस है इनका आपदा प्रबंधन, डिजास्टर मैनेजमेंट को कैसे इम्प्रूव किया जाए। और पंद्रहवें का टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या था? ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को कैसे इम्प्रूव किया जाए। तो टर्म्स ऑफ रेफरेंस पूछा जाता है, ध्यान में रखिएगा। तो पहला है जनसंख्या। जनसंख्या के दो क्राइटेरिया हैं, एक तो 1971 की जनसंख्या जो बेस ईयर लिया जाएगा, और दूसरा जनसंख्या जो कि 2011 पर। ये आपको समझ में आ रहा होगा कि 1971 और 2011 का क्या चक्कर है। चक्कर ये है कि जब 1970 के दशक में जनसंख्या नियंत्रण प्रोग्राम लाया गया तो साउथ वाले जो स्टेट थे उनमें बहुत ही कठोरता से लागू किया गया और वहाँ पर वो काफ़ी हद तक सफल रहा, तो उन्होंने जनसंख्या को कंट्रोल कर लिया। ये जो उत्तर भारत के राज्य थे, खास करके यूपी, बिहार, इनमें जनसंख्या इतनी ज़्यादा हो गई, यहाँ पर जनसंख्या नियंत्रण सफल नहीं हो पाया। अब ये लोग कह रहे हैं कि जनसंख्या क्राइटेरिया 2011 वाला मानो, तो स्वाभाविक सी बात है कि जहाँ पर जितनी ज़्यादा जनसंख्या होगी वहाँ पर उतना ज़्यादा राजस्व की डिमांड होगी। क्यों? क्योंकि योजनाएं चलानी है, लोगों को जॉब देना है। साउथ वाले क्या कह रहे हैं कि नहीं, 1971 वाला ही रेफरेंस मानना है आपको, 2011 वाला नहीं मानना। तो इन्होंने क्या सोल्यूशन निकाला कि हम दोनों जनसंख्या लेंगे, इसका परसेंटेज ज़्यादा रखेंगे और इसका कम। बात समझ में आ गई? तो जनसंख्या के दो क्राइटेरिया हैं। तीसरा, आय अंतराल, इनकम गैप। चौथा, एरिया ऑफ स्टेट, क्षेत्रफल। और पांचवा, वन आच्छादन, फॉरेस्ट कवर, फॉरेस्ट कवर। ठीक। चौदहवां वित्त आयोग, पंद्रहवां वित्त आयोग। यहाँ पर परसेंटेज था इसका साढ़े सत्रह और इसका था दस। आय अंतराल का था पचास परसेंट, क्षेत्रफल का कितना हो गया ये दस परसेंट और ये साढ़े सात, टोटल हो गया सौ। देख लीजिए, सत्रह और सात पच्चीस, दस पैंतीस, दस पैंतालीस और पंद्रह पचास पंचानबे। तो क्षेत्रफल को पंद्रह कर लीजिए। जैसे मैंने याद किया वैसे ही आपको भी ध्यान में रखना है। एक दो बार डाटा है वो चीज़ें जो है आराम से हो जाएंगी।
ठीक, ये किसकी रिकमेंडेशन थी? चौदहवें वित्त आयोग की। पंद्रहवें वित्त आयोग में दो चीजें आपको ध्यान में रखना है। पंद्रहवें वित्त आयोग में एक तो जब से जम्मू एंड कश्मीर, लेह एंड लद्दाख, ये जो दो अलग अलग बन गए और यूनियन टेरिटरी बन गए लेह एंड लद्दाख, तो उसमें आपको ध्यान में रखना है कि ये जो है 2020-21 तक के लिए अलग था और 21-22 से अलग चल रहा है मामला। यहाँ पर क्या हुआ, ये जो साढ़े सत्रह परसेंट है, इस साढ़े सत्रह परसेंट को घटा करके साढ़े बारह कर दिया गया। कितना घटाए? पाँच परसेंट, तो पाँच यहाँ पर बढ़ा दीजिए, तो ओवरऑल परसेंटेज इनका नहीं बढ़ा जनसंख्या का। साढ़े सत्ताईस यहाँ था, साढ़े सत्ताईस यहाँ था। यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर आपको ये ध्यान में रखना है, इनकम गैप को पाँच कम कर दीजिए तो पैंतालीस हो गया, ये पंद्रह ही रखिए और वन आच्छादन को यहाँ पर बढ़ा दीजिए। यहाँ पर पाँच कम किए और ढाई बढ़ाए तो अभी भी ढाई का गैप है। तो जो ढाई परसेंट है वो पंद्रहवें वित्त आयोग ने किसको दे दिया? टैक्स कलेक्शन को, कर दक्षता को। तो ध्यान से देखिए, चौदहवें वित्त आयोग में जो क्राइटेरिया था वो पाँच थे, पंद्रहवें वित्त आयोग में क्राइटेरिया छठवां ये ऐड हो गया कर दक्षता का। कितना परसेंट? ढाई परसेंट। कैसे कैसे याद रखना है बता दिए, जनसंख्या में कोई चेंज नहीं, 2011 वाला परसेंटेज खाली बढ़ा दिया पंद्रहवें वित्त आयोग ने। आय अंतराल में 50 से कट कर 45 हो गया, पाँच कम हो गया, उस पाँच में से ढाई वनाच्छादन में बढ़ा दिए, वनाच्छादन में बढ़ा करके क्या किए, उस जो बचा ढाई उसको किस में ला दिए, कर दक्षता में, टैक्स कलेक्शन। कितने इफेक्टिवली आप क्या कर रहे हैं, टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं। तो जो राज्य ज़्यादा टैक्स देगा उसको ज़्यादा हिस्सा मिलेगा। जिस राज्य में वन का परसेंटेज ज़्यादा होगा, क्योंकि पर्यावरण सुधार की बात की जा रही है, 2070 में नेट जीरो की बात की जा रही है, तो फिर क्या किया जा रहा है? वनों पर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जा रहा है, पर्यावरण संतुलन की बात की जा रही है, ग्लोबल वार्मिंग कम करने की बात की जा रही है। तो जहाँ पर वन आच्छादन ज़्यादा है वहाँ पर परसेंटेज ज़्यादा मिलेगा उन राज्यों को, ठीक। जिसका क्षेत्रफल ज़्यादा है, पंद्रह परसेंट पहले भी था अभी भी है, स्वाभाविक सी बात है। तो अगर आपसे कहा जाए कि गोवा और यूपी को सेंट्रल गवर्नमेंट सेम हेल्प देगी, सेम अनुदान, कभी नहीं देगी। यूपी को हमेशा ज़्यादा मिलेगा, क्यों? क्योंकि उसका क्षेत्रफल ज़्यादा है, उनकी जनसंख्या भी 2011 के हिसाब से ज़्यादा है और ये परसेंटेज बढ़ गया है। उन्नीस सौ इकहत्तर के हिसाब से कम है तो ये परसेंटेज कम हो गया। ठीक, बात समझ में आ गई। ये 2020-21 तक के लिए ये था। 2021-22 में आपको सेम चीज़ चलेगी, बस एक अंतर आ जाएगा। क्या अंतर आ जाएगा? ये 2021-22 से लेकर के अब तक 2025 तक यही चलेगा, ठीक। या इसको मान लीजिए 22 से 25 तक, क्योंकि 22 में वो यूटी बना है, तो ये हो गया 21, 20 से 22 तक का लिए यही चलेगा, ठीक। यहाँ पर आपको सिर्फ एक पॉइंट ध्यान में रखना है, ये बाकी पॉइंट सारे कुछ सेम रहेंगे सिक्स नंबर तक। यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है, ये जो 32 से 42 परसेंट इन्होंने बढ़ाया था ना, इन्होंने क्या कहा इस ईयर के लिए, जब से यूटी बन गया लेह लद्दाख, तो यहाँ पर इन्होंने क्या किया कि 32 से कर दिया 42 की बजाय 41 परसेंट। जो बचा हुआ एक परसेंट है वो कहाँ भेज दिए? Leh Ladakh and J and K, वहाँ पर डेवलपमेंट के लिए। तो दो चेंज पंद्रहवें वित्त आयोग में हुए। वन वो कर दक्षता जोड़ा गया, वन आच्छादन में परसेंटेज बढ़ाया गया और एक परसेंटेज, एक वन परसेंट राज्यों के कर से काट करके कहाँ दिया गया? यूटीज। कहाँ, कौन सी यूटीज में? जे एंड के और लद्दाख में, ठीक, क्योंकि उनको डेवलपमेंट की ज़्यादा ज़रूरत थी, ठीक है। तो ये चीज़ें ज़रा ध्यान में रखिएगा। इसके बाद एक टॉपिक और बचता है, वो क्या? अच्छा, यहाँ पर आपको ये चीज़ आपको बता दें कि यही जो है इनके टकराव का भी बिंदु रहेगा। और आप हमेशा ये सोचिए कि अगर संघ शक्तिशाली है तो ज़रूरी नहीं कि राज्य कमज़ोर है, वो राज्य को भी शक्तिशाली करने की बात करेंगे। अगर संघ एक तो मजबूत रहे तो दूसरा अपने आप उसको देख करके उसको साथ चल के अपने आप मजबूत होगा, ठीक। तो कुछ जो है दुर्भावनाएं नहीं रखना है कि केंद्र को ज़्यादा पैसा मिल रहा है, केंद्र अपने घर में नहीं भर रहा है, कई तरह की योजनाएं चला रहे हैं और एक पक्ष हमेशा जो है क्या रहना चाहिए, मजबूत, उनके ऊपर जिम्मेदारियां भी बहुत हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें ज़रा ध्यान में रखिएगा। एक टॉपिक इसमें और है वित्तीय रिलेशन में।
वो ये है कि राज्य की जो संस्थाएँ हैं उनको क्या है, केंद्र के कर से छूट मिली है और केंद्र की जो संस्थाएँ हैं उनको राज्य के कर से छूट मिली है। यहाँ पर आपको ये ध्यान में रखना है कि ऐसी संस्थाएँ नहीं, ऐसी संपत्ति जो मतलब केंद्र की संपत्ति अगर राज्य में है तो संपत्ति कैसी भी हो सकती है, चल अचल, जैसे सेना है, ठीक, तो वहाँ पर राज्य के टैक्स उनको जो सप्लाई आती है उन पर राज्य को टैक्स नहीं देते वो लोग, ठीक। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि ये चीज़ राज्य की संपत्ति केंद्र को टैक्स नहीं देगी और केंद्र की संपत्ति राज्य को टैक्स नहीं देगी, लेकिन जो राज्य की पीएसयू है वो केंद्र का टैक्स देगी और जो केंद्र की पीएसयू है वो राज्य को टैक्स देगी, क्योंकि पीएसयू संपत्ति से अलग है, ठीक है। ये चीज़ें ज़रा ध्यान में रखिएगा। तो अब हमारा सेंटर स्टेट तीनों संबंध, विधायी, प्रशासनिक और वित्तीय, समाप्त हो चुका। इनके तीनों संबंध हमने आपातकाल में कैसे चेंज होंगे ये भी हमने देख लिया। राष्ट्रीय आपातकाल में राष्ट्रपति सारा टेक ओवर कर लेंगे और वित्तीय आपातकाल में वित्तीय आपातकाल की उद्घोषणा पूरे फाइनेंशियल ईयर तक लागू रहेगी, ठीक। ये जो जो भी रिकमेंडेशन होगी वो पूरे फाइनेंशियल ईयर तक लागू रहेगी। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग इनसे रिलेटेड इश्यूज पढ़ेंगे कि केंद्र और राज्य में लड़ाई क्यों चल रही है, और हमेशा इंटरेस्ट साथ में रहेगा, लड़ाई होती रहेगी, कोई भी अपनी पावर को कम करने को तैयार नहीं है। संघ हमेशा से मजबूत रहा है और वही आवश्यकता भी है, चाहे वो इतिहास के रेफरेंस में देख लीजिए, चाहे प्रेजेंट रेफरेंस में देख लीजिए, वर्तमान समय में, कि केंद्र को सशक्त होना बहुत ज़रूरी है। लेकिन राज्यों को भी उतनी ही स्वायत्तता दी जाए कि जितने से वो उनको घुटन ना महसूस हो, ठीक। तो इनके इश्यूज चलते रहेंगे, तो कल से हम लोग वो वाला टॉपिक देखेंगे। तब तक के लिए खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, मेहनत कीजिए, चीज़ों को बार बार रिवाइज़ कीजिए और साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस ज़रूर देखते रहिए, ठीक। धन्यवाद।